Hello everyone, welcome back to my channel. तो यहाँ पे हम देखेंगे आज के हमें क्या-क्या डिस्कस करना है आज The Hindu के एनालिसिस में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट हमारा है COP 21 calls for transition away from fossil fuels. तो मतलब कॉप 21 में ये डिसाइड किया है कि किस तरीके से आ, जो एक फॉसिल फ्यूल्स या ये सब के इमिशन को कम किया जाए, उसकी बात चली है। दूसरा, India vote in favour of immediate ceasefire in Gaza by Israel. तो जो गाजा में ceasefire, immediate ceasefire in Gaza by Israel, जो भी चीज़ें वहाँ पे सीज़ फायर हुआ है उसके लिए इंडिया ने फेवर में वोट किया है। आ, इंडिया ने ट्यूसडे को जो वोट दिया है वो फेवर में दिया है यूएनजीए में, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में। और resolution that call on Israel for immediate ceasefire, the protection of civilian in accordance with the international law and the release of all hostage. और ये कहा गया है कि जितने भी हॉस्टेज हैं, जितने भी बंदी हैं बनाए गए, उनको रिलीज़ किया जाए। वन फिफ्टी थ्री कंट्रीज़ हैं जिन्होंने फेवर में वोट किया, जिसमें से इंडिया भी है फेवर में जिसने वोट किया है। और यहाँ पे और बताया जा रहा है who voted in favour of resolution were only ten countries, सिर्फ दस कंट्रीज़ ऐसी हैं जिसमें यूएस एंड इसराइल है जिन्होंने अगेंस्ट वोट किया है। और यहाँ पे एक बताया जा रहा है कि थैंकिंग इंडिया, जो पैलेस्टीनियन एम्बेसडर है उन्होंने थैंक किया है इंडिया को, say that all countries must say enough is enough, 153 countries have voted for ceasefire, जिसमें सीज़ फायर के लिए वोट किया है किन्होंने, 153 कंट्रीज़ ने। और यूएस ने अपोज किया है इसका, फेवर में वोट नहीं किया है। सो ये बोल रहे हैं कि उससे ये पता चलता है US has once again proved that they are partner of Israel in continuing massacre of Palestinian people. Uh, Ambassador of Palestine Adnan Abu Al Jaija Jaija said. ठीक है, तो ये एक चीज़ है हमारा। तो यहाँ पे ये देख लो, दो चीज़ें हमने डिस्कस की जो कि इम्पॉर्टेंट है। ये हमारा इम्पॉर्टेंट हो जाता है आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से और ये वाला इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि जीएस पेपर थ्री के लिए है और ये जीएस पेपर टू के लिए। नेक्स्ट हम आ जाएंगे, दूसरा हमारा देखो ये है house passes bill to set up central tribal university, कहाँ पे, तेलंगाना में सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी बनाने के लिए। Surrogacy industry should should not be encouraged in India, ऐसा हाई कोर्ट कह रही है। क्या हो रहा है यहाँ पे देखेंगे, दिल्ली हाई कोर्ट ने वेंसडे को कहा है surrogacy industry should not be encouraged, कि सेरोगेसी जो इंडस्ट्री है उसको इनकरेज नहीं करना चाहिए इंडिया में, and that if left unchecked it could grow into a million dollar business. ठीक है, और ये एक तरीके से आ, अपना बिलियन डॉलर बिजनेस उन्होंने क्रिएट कर लिया है। और कोर्ट ने ये किया है observation while hearing a plea, जो कि पिटीशन है, प्ली है, जो इंडियन ओरिजिन कपल है जो कनाडा में रह रहे हैं, उन्होंने चैलेंज किया है सेंटर ने जो चौदह मार्च को नोटिफिकेशन जारी किया था, अमेंड किया था सेरोगेसी रेगुलेशन एक्ट का, जिसमें बैन किया था डोनर सेरोगेसी को। और उसमें कहा you are based in Canada, you can not run an industry here, कि आप कनाडा बेस्ड हो तो आप इंडस्ट्री यहाँ नहीं चला सकते, ऐसा कोर्ट ने कहा है। MCD to launch tree census, M T M C D क्या करने वाली है, लॉन्च करने वाली है ट्री सेंसस। ये ऐसा first of its kind census होगा। मेयर शैली ओबरॉय ने वेंसडे को कहा है कि एमसीडी क्या करने वाली है, आ, ये आ, ट्री सेंसस करने वाली है। और किस चीज़ के लिए, Preserve the city green cover को, दिल्ली की बात हो रही है यहाँ पे। दो फेजेस में ये कराए जाएंगे। फर्स्ट फेज़ में क्या होगा, काउंटिंग डन की जाएगी, काउंटिंग की जाएगी फर्स्ट फेज में, और लोकेटिंग एंड टैगिंग ट्री जो है वो एआई के यूज़ से की जाएगी, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से, ऐसा मेयर जो है उन्होंने बताया, शैली ओबरॉय ने। Process will start up in next fifteen days, तो ये नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में क्या होगा, ये प्रोसेस स्टार्ट होगा। Total of eighty four thousand one hundred forty three trees plant हुए हैं till November under green Delhi action plan twenty twenty three and four के तहत, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखा हमने। नेक्स्ट हम आ जाएंगे और देखेंगे और कौन सा डिस्कस करना है हमें यहाँ से। Editorial वाले पेज पे हम हैं, ये ट्राइबल और ये सब के लिए यहाँ पे बात हुई है, state specific. Article 370 judgment to case of constitutional monoism, जो कि जैब देवा है, लॉयर बेस्ड है श्रीनगर में, उन्होंने इस पे बात की है, किस तरीके से बोला जा रहा है ये। मैंने इस पे पूरा आर्टिकल जो editorial में आया था उससे डिस्कस आपके आपसे किया था ऑलरेडी कि 370 जो आर्टिकल है इसको रिवोक किया गया, तो बोल रहे हैं कि किस उसमें ये बात की गई है कि लीगैलिटी क्या है इसकी, ठीक है, नॉट इलीगैलिटी, लीगैलिटी क्या है, और कोर्ट ने बताया कि किसके अधिकार क्षेत्र में ये आता है नहीं, सब कुछ हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। अब उस पर जो भी जजमेंट होगी वो बाद में हम देखेंगे। टेस्ट एंड कॉन्टेस्ट वाले पेज में हम आ गए हैं, row over hate speech in US university. तो यूएस यूनिवर्सिटीज़ में जो इस हेट स्पीचेस हुई हैं उसको उससे रिलेटेड यहाँ हम बात कर रहे हैं। तो क्या हुआ है इसी week University of Pennsylvania, University of Pennsylvania president Liz Magill resign किया है उन्होंने, किस चीज़ पे, criticism for her testimony a few days prior on December 5 at a hearing of US House of Representative Committee on educatio educatio. तो उसमें क्या हुआ है आप देखो, December 5 में uh, यहाँ पे जो मीटिंग हुई अटेंड की गई, जो कंडक्ट कराई गई हाउस कमेटी ऑन एजुकेशन के द्वारा, जिसमें क्वेश्चन उठाइए कि where they were questioned about whether their respective universities, कि क्या जो उनकी रिस्पेक्टिव यूनिवर्सिटीज़ है, कोड ऑफ कंडक्ट जो है उसमें, code of conduct did not ban their student from calling, क्या उन्होंने बैन नहीं किया कि calling for killing of Jewish people, कि वो इस तरीके से भड़काऊ भाषण जो दिए गए हैं उसकी बात यहाँ पे चल रही है कि क्या उसके लिए कोई भी जो कोड ऑफ कंडक्ट है वो फॉलो किया जा रहा है या नहीं। Apart from problem of years sorry.
A part of the problem appears, कब आया ये आ, मुद्दा, मतलब लोगों को पता चला to be fact that while there was a vociferous campaign, campaign कराई गई and anti Semitism, Palestinian student at this university allege that Islamophobia has been given considerably less public attention. तो इसकी बात यहाँ पे की गई है। उसके बाद ये सारी चीज़ें जो वहाँ पे हो रही हैं, हेट स्पीच और ये सब की चीज़ें देखने को मिल रही। अब आपको बताना है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हेट स्पीच से रिलेटेड किस में डिस्कशन हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में, कौन सा आर्टिकल है, कौन सा सेक्शन है, वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। जिन्होंने जिन्होंने पॉलिटी पढ़ी होगी, लक्ष्मीकांत हो या कहीं और से भी पढ़ी हो। How will election boycott by the BNP affect Bangladesh, किस तरीके से वो अफेक्ट करेगी बांग्लादेश को, उसके लिए बात की गई है। यूएस एंड यूरोपियन यूनियन ने कहा है कि increasing pressure on Bangladesh to hold free and fair election, तो इसकी बात यहाँ की जा रही है। अभी शेख हसीना की वहाँ पे आपको पता है गवर्नमेंट है बांग्लादेश में। नेक्स्ट हम आएंगे, नेक्स्ट यहाँ पे देखो भजन लाल, भजन लाल शर्मा जो हैं उन्होंने क्या किया है, वो, वो ओथ लेंगे राजस्थान के सीएम के तौर पे, ठीक है। सीएम कौन बन रहे हैं राजस्थान के, भजन लाल शर्मा। और यहाँ से देख लो स्वेरिंग सेरेमनी यानी कि शपथ ग्रहण समारोह जो है वो होगा आउटसाइड अल्बर्ट हॉल। तो ये जो राजस्थान से बिलोंग करते हैं उनके लिए जानना जरूरी है कि Albert Hall in Ramniwas Garden, वहाँ पे क्या कराया जाएगा, शपथ ग्रहण समारोह कराया जाएगा। आरपीएससी या यहाँ सबसे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। और ये जो हैं वो फोर्टीन्थ चीफ मिनिस्टर होंगे कहाँ के, राजस्थान के। आगे बढ़ जाएंगे हम, आपको ये वाला तो ऑलरेडी पता है, मोहनलाल यादव जो हैं वो उन्होंने शपथ ले लिया मध्य प्रदेश के सीएम के तौर पे ऑलरेडी। आगे बढ़ जाएंगे हम, देखेंगे और हमें कौन सा पढ़ना है यहाँ से। नेक्स्ट हम आएंगे वर्ड वाले पे आगे, Sunak avoid leadership challenge as deportation bill passes early vote. तो आपको पता है ये अवॉइड कर रहे हैं डिपोर्टेशन, डिपोर्ट करने को लेके जो यहाँ पे बिल है, कंट्रोवर्शियल बिल है, deport asylum seekers to Rwanda, तो उसके लिए ये अवॉइड कर रहे हैं। पर अभी क्या हुआ है, safety of Rwanda bill pass, तो यहाँ पे देखो बताया जा रहा था safety of Rwanda bill pass its second reading British House of Commons on Tuesday night, majority of 44। तो ये हुआ। इसके बाद क्या कहा जा रहा है, there were just 30 um, abstentions, uh, suggesting trouble for the Prime Minister in the common week the fa-, bill faces for the votes in Parliament. तो फर्दर वोट्स किए जाएंगे और ये अवॉइड कर रहे हैं, तो ये एक चैलेंज हो सकता है इनके लिए, तो, uh, जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं उनके लिए, तो इसको डिस्कस किया गया है। अब यहाँ पे देखो इम्पॉर्टेंट है ये, क्वेश्चन आ सकता है इससे related. Shami nominated for Arjuna award, Satwik Chirag for Khel Ratna award. तो अर्जुना अवार्ड के लिए नॉमिनेट हुए हैं मोहम्मद शमी जो कि क्रिकेटर है। तो मोहम्मद शमी को नॉमिनेट किया गया है किसके लिए? अर्जुना अवार्ड के लिए। While men's double badminton pair of Satwik Chirag, जिनको क्या किया गया है, अवार्ड किया गया है मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न अवार्ड के लिए। और बीसीसीआई ने जो ministry source as special request, as per the ministry source, ऐसा बताया गया है कि स्पेशल रिक्वेस्ट है बीसीसीआई की तरफ से कि sports minister ministry to include Mohammed Shami name as originally didn't figure in the list. देखो क्यों ऐसा, क्योंकि आपने देखा होगा इस बार के वर्ल्ड कप में मोहम्मद शमी का प्रदर्शन बहुत ज़्यादा अच्छा रहा, तो उनके नाम को वहाँ पे इंक्लूड किया गया है। नॉमिनीज़ जो हैं मेजर ध्यानचंद्र अवार्ड के लिए तो कौन कौन है यहाँ पे देख लो, सात्विक सिराज है बैडमिंटन के अर्जुना अवार्ड के लिए, मोहम्मद शमी क्रिकेट क्रिकेटर हैं, और Ajay Reddy blind cricketer archery के लिए है, पैर शीतल देवी हैं पैरा आर्चरी के लिए, चेस के लिए वैशाली हैं, और लॉन बॉल के लिए पिंकी हैं, शूटिंग के लिए प्रताप ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर हैं, रेसलिंग के लिए हैं, तो बहुत सारे टेबल टेनिस इन सब के लिए अर्जुना अवार्ड के लिए, और Dhyan Chandra life time award Kavita kabaddi Kavita ji को कबड्डी में दिया जा रहा है, और विनीत कुमार शर्मा को हॉकी में, और द्रोणाचार्य अवार्ड गणेश प्रभा प्रभाकरन को दिया जा रहा है मलखम में, एंड रेसलिंग में दिया जा रहा है ललित कुमार जी को, एंड आर बी रमेश को चेस में, एंड सविंदर सिंह को हॉकी में। तो इस तरीके से क्वेश्चन बनता है, आपको पता है, चाहे वो यूपीएससी हो या अदर स्टेट पीएससी एग्जाम्स हो, उसमें स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन, जैसे किसी अवार्ड से रिलेटेड हो, वो भी बड़ा अवार्ड, जैसे आपको पता है ध्यानचंद्र अवार्ड कितना बड़ा है, अर्जुना अवार्ड कितना बड़ा है, एंड अर्जुना अवार्ड हो, ध्यानचंद अवार्ड हो, या फिर द्रोणाचार्य अवार्ड हो, ये सब बड़े अवार्ड की कैटेगरीज में आते हैं। तो इसके लिए ये क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट होता है। तो बस आज के लिए हमें इतना ही पढ़ने की ज़रूरत थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये हमारे एनालिसिस का वीडियो पसंद आया तो आप प्लीज़ लाइक करें वीडियो और लोगों को शेयर करें, और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.